नमस्कार दोस्तों, आज हम करेंगे one tucks blouse cutting and stitching. ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इसकी ब्लाउज़ की जो लेंथ है वो सिक्स टेन इंचेस ले रही हूँ। फोर्टीन इंच ये हमारा तैयार होगा। और मैं इसका जो शोल्डर है वो मैं इसका लूँगी सेवन इंचेस, क्योंकि हमारा जो नेक है वो बहुत ही छोटा है। ये देखिए, मैं इसका जो आर्म होल है वो ले रही हूँ सिक्स एंड हाफ, क्योंकि हमारा जो साइज़ है बहुत ही कम है, इसलिए मैं इसका जो शोल्डर है वो भी कम ले रही हूँ। ये देखिए, मैंने इसका जो ब्रेस्ट साइज़ है वो लिया है एट एंड हाफ। नेक है वो मैं ले रही हूँ टू पॉइंट फाइव। लेंथ मैंने ली है इसकी फोर पॉइंट फाइव। ये देखिए, विड्थ मैंने ली है इसकी टू पॉइंट फाइव और इसको राउंड शेप दे दिया। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। बहुत ही इजीली तैयार होता है ये ब्लाउज़। इसकी कटिंग बहुत इजी है और बहुत ही कम टाइम में ये बनकर तैयार हो जाता है। ये देखिए, मैंने इसकी कटिंग कर ली। अब मैं इसकी जो टक्स है उसकी मार्किंग करूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने इसकी यहाँ से जो मार्किंग कर रही हूँ थ्री पॉइंट फाइव पे, और इसकी जो मैं लेंथ ले रही हूँ वो ले रही हूँ मैं सिक्स इंचेस। बैक में भी मैं इसको ड्रॉ कर लूँगी। ये हम अब करेंगे फ्रंट पोर्शन की कटिंग। इसी को रख के मैं इसकी मार्किंग कर लूँगी, बिल्कुल सेम ऐसे ही। ये देखिए, पहले हम रख लेंगे बिल्कुल सही जगह निकाल के, क्योंकि हमें अभी स्लीव्स भी कटिंग करनी है तो उसके लिए भी कपड़ा चाहिएगा, इसलिए कपड़े को अच्छे से रख के हम इसकी मार्किंग करेंगे। ये देखिए, इसमें हम नीचे भी एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि हम इसमें सिर्फ जो फ्रंट टस्क होती है ओनली वही लगाएंगे और कि, कोई भी साइड की टक्स नहीं लगेंगी। जब साइड की टक्स लगती है उसके लिए एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग होता है नीचे, लेकिन इसमें हम सिर्फ फ्रंट वाली जो टस्क है वो लगाएंगे, इसलिए कोई भी कपड़ा एक्स्ट्रा हम नहीं लेंगे। सिर्फ जो हुक्काई की पट्टी होगी उसके लिए हाफ इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है साइड में, और कोई भी एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं लिया। ये देखिए, अब हम गले की जो लेंथ है वो लेंगे। मैंने फाइव पॉइंट फाइव लिया है, ये मैंने लिया है थ्री इंचेस, क्योंकि हाफ इंच हुकाई की पट्टी के लिए कपड़ा है तो उसको हम काउंट नहीं करेंगे। टू इंचेस हमारा जो मार्जिन है। और ये मैंने थोड़ी सी इसमें आगे की जो है शेप दे दी है एक्स्ट्रा।
क्योंकि हमारा जो साइज़ है बहुत ही कम है, इसलिए मैंने ये कटिंग भी बहुत ही कम करी है शोल्डर की। ये देखिए, अब हम इसको कटिंग कर लेंगे। ये देखिए, हमारी कटिंग हो चुकी है। अब हम फ्रंट पोर्शन की जो टस्क है उसकी मार्किंग करेंगे। ये देखिए, मैंने फोर इंचेस लिया है और जो इसकी लेंथ है वो मैंने ली है टेन पॉइंट फाइव और इसको बिल्कुल सीधा ड्रॉ कर देंगे। और ऐसे ही बैक में भी हम ड्रॉ करेंगे। ये देखिए, ये हो गया। अब हम करेंगे हमारी स्लीव्स की कटिंग। देखिए, मैंने कपड़े को फोर फोल्ड करके रख लिया। स्लीव हमारी है सेवन इंचेस और टू इंच में एक्स्ट्रा ले रही हूँ। नीचे से वन एंड हाफ फोल्ड होगा और हाफ इंच हमारा ऊपर सिलाई में जाएगा। यहाँ से मैं थ्री इंचेस लूँगी। देखिए, और हमारा आर्म होल है सिक्स पॉइंट फाइव। इसको राउंड शेप दे देंगे। और आगे से हमारी स्लीव की जो मोरी है वो है फाइव इंचेस और टू इंच मैं एक्स्ट्रा ले रही हूँ। ये हम इसको मिला देंगे। ये देखिए, अब हम इसकी करेंगे कटिंग। इसमें भी हम हल्की सी आगे की जो फ्रंट में आएगा उसकी कटिंग करेंगे। ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा था तो इसको भी मैंने कट कर दिया। प्लीज़ हो, ये है हमारी हुक्काई की पट्टी। देखिए, बिल्कुल एकदम सही से मैं इसको कट कर लूँगी। हमारी ब्लाउज़ कट के कंप्लीट है।